नमस्कार बागवान भाइयों, welcome to modern horticulture YouTube channel. आज हम बात करेंगे apple की ultra high density plantation के बारे में, क्योंकि बहुत से बागवान ऐसे हैं जिन्होंने अभी ये कंसेप्ट फॉलो कर लिया है और बहुत से ऐसे हैं जिन्होंने अभी जो ये कंसेप्ट फॉलो करने की सोच रहे हैं, और काफ़ी सारे न्यू फार्मर्स हैं जिनके काफ़ी सारे डाउट्स भी होंगे, क्योंकि जो वीडियोस अभी तक सोशल मीडिया पर डली हैं, खाली वीडियोस देखकर सारे डाउट्स क्लियर नहीं होते। तो कोशिश करेंगे कि आपके सारे डाउट्स हम क्लियर कर सकें। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, <clears throat> हम उसे बताने का पूरा प्रयास करेंगे। अब बात करते हैं <clears throat> ultra high density plantation के बारे में। ये जो आप देख रहे हैं ये मेरा ultra high density plantation का एक छोटा सा एक्सपेरिमेंटल ब्लॉक है। इसमें 20 apple की प्लांट्स लगे हैं और क्योंकि ये एक्सपेरिमेंटल ब्लॉक है तो इसमें मिक्स डिस्टेंस और कई मिक्स वेराइटीज़ लगाई गई हैं ताकि ultra high density plantation पर इसका बिहेवियर चेक हो सके। आपके लिए एक सुझाव है <clears throat> कि अगर आप एक्सपेरिमेंट के तौर पे कर रहे हैं तो आप इस तरह कर सकते हैं, क्योंकि सीधे आप बड़ी प्लांटेशन करते हैं, मिक्स वेराइटीज़ लगाते हैं तो ये एक रिस्की काम होता है। जब आप प्लांटेशन करें एक बड़े स्तर पर तो वही वेराइटीज़ का चयन करें जो आपकी जगह पे सक्सेसफुल है। और ये सिर्फ एक्सपेरिमेंटल ब्लॉक है तो यहाँ मैंने कई सारी वेराइटीज़ लगाई हैं, डिस्टेंस भी कुछ नज़दीक रखे हैं, कुछ दूर रखे हैं। अब बात करते हैं प्लांट्स की। तो ये जो प्लांट्स हैं ये हमने <clears throat> fab के महीने में लगाए थे और ये सारे प्लांट्स ऑलरेडी ग्राफ्टेड प्लांट्स हैं। जब ये प्लांट्स हमने लिए थे तो इनकी हाइट लगभग 10 से 12 फीट के आसपास थी और ये फेदर प्लांट थे सभी। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि जितने भी Feathers निकले थे वो 5 या 6 फुट से ऊपर निकले थे। तो इसीलिए पहला स्टेप ये रहता है कि जब भी आप किसी नर्सरी से <clears throat> feather plant लेके आए हैं तो आपने फ़ेदर के चक्कर में नहीं पड़ना है, क्योंकि जो नीचे का 5-6 फुट का खाली एरिया है वो आपका खाली रह जाएगा, फिर उसमें फ़ेदर आते हुए टाइम लगेगा। तो आपने क्या करना है कि नए प्लांट्स को 3 से 4 फीट की हाइट पर आपने सीधा कट मार देना है। इससे क्या होगा कि नीचे के जितनी भी आपकी स्लीपिंग आइस होगी वो ब्रस्ट हो जाएंगी और वहाँ से नए फ़ेदर निकल जाएंगे।
अब बात करते हैं <clears throat> Summer pruning की। तो सबसे पहले जो जो भी साइड ब्रांचेस निकलती हैं, मेन आपकी जो लीडर है उससे जितनी भी साइड ब्रांचेस निकलती हैं, तो जिन भी ब्रांचेस की स्ट्रेंथ अच्छी है उन पे आपने क्या करना है कि ये देखिए एक से दो इंच, एक से दो आइस के बाद आपने सीधा कट मारना है। <clears throat> अगर आपके पास स्पेस थोड़ा ज़्यादा है प्लांट टू प्लांट के बीच में, या आप इसको नौ इंच तक ले जाना चाहते हैं, तो आप थोड़ा आगे भी इस पर कट मार सकते हैं। कट हमेशा अपने आइस से ऊपर मारना है और सीधा कट मारना है। उसके बाद क्या होगा कि <clears throat> cut मारने से, सीधा कट मारने से जितनी भी आपकी स्लीपिंग आइस हैं उस कट से पीछे, तो वो बैक न्यूट्रिशन फ्लो के कारण <clears throat> उसमें दो चीज़ें होंगी। पहला हो सकता है या तो बड फॉर्मेशन हो, जिसे हम बीमा कहते हैं <clears throat> कहते हैं, या फिर ये ग्रोथ पे जाएगा। अगर बीमा बनता है फिर तो वेल एंड गुड, और अगर इसमें बीमा नहीं बनता है और ये ग्रोथ पे जाता है, या <clears throat> आगे जहाँ आपने कट लगाया है वहाँ से अगर ये ग्रोथ पे जाता है, तो आपने क्या करना है कि इस ग्रोथ को काट लेना है। और <clears throat> अगर आप जाना आगे जाना चाहते हैं, उसकी ग्रोथ चेक करना चाहते हैं, तो उसे जाने दें और अगली Summer pruning जब आएगी तो उसमें आपने देखना है कि ये ग्रोथ पे जा रहा है यहाँ पे या यहाँ पे बड फॉर्मेशन हो रही है। अगर बड फॉर्मेशन होती है तो ठीक है, नहीं तो आपने अगली Summer pruning में अगले साल इसे दोबारा पीछे से काट देना है। और <clears throat> ये भी होता है कि अगर स्पेस ज़्यादा है, आप नहीं काटना चाहते हैं, तो आगे से पिंच कर सकते हैं, इससे भी ग्रोथ रुक जाती है नए शूट्स की और पीछे बड बनना शुरू हो जाता है। और पीछे की जितनी भी आइस होंगी, जैसे ही आप कट मारते हैं तो उसमें फॉर्मेशन शुरू होती है बर्ड्स की, <clears throat> फ्रूटिंग बर्ड्स की फॉर्मेशन शुरू हो जाती है। अब बात करते हैं अब बात करते हैं मेन लीडर की। समर में जब लीडर की ग्रोथ तीन से चार फीट से ऊपर चली जाए तो आपको क्या करना है कि Feathers फॉर्मेशन के लिए सीधा कट मार सकते हो। अदरवाइज़ अगर आप लीडर को सीधा जाने देना चाहते हैं, जिस साइड तक आप चाहते हैं प्लांट को ले जाना, ये सारा आप पे डिपेंड करता है। अगर आप प्लांट को चाहते हैं कि दस से बारह फुट प्लांट आपने रखना है सिंगल लीडर सिस्टम पे, तो आप लीडर को ग्रोथ पे जाने दें। अगर आपको फेदर फॉर्मेशन चाहिए तो आप सात से आठ फीट पे समर के टाइम पे सीधा कट मार सकते हैं। उससे बैक न्यूट्रिशन फ्लो होगा और आपके नीचे की स्लीपिंग आइस ब्रस्ट हो जाएंगी, जहाँ से आपके नई साइड ब्रांचेस निकल जाएंगी। और <clears throat> अगर आप सीधा जाना चाहते हैं तो जिस साइड तक आप प्लांट चाहते हैं वहाँ तक जाने दें और फिर उस पर सीधा कट मारकर उसको लॉक कर सकते हैं। फिर जो नई साइड ब्रांचेस निकल रही हैं उस पर भी सेम कंसेप्ट फॉलो करना है। अगर उस साइड ब्रांच की स्ट्रेंथ अच्छी है तो आप उसे एक या दो आइस पे सीधा कट मार दें ताकि उसमें भी बड फॉर्मेशन शुरू हो जाए। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करेंगे। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। जो भी डाउट्स आपके रह गए हों हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। अगली वीडियो में हम उसे बताने का पूरा प्रयास करेंगे। और साथ के साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और रेगुलर टाइमली अपडेट के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, जय किसान, जय बागवान।